Hello friend, good morning. <clears throat> देखिए, मैंने एक बात बोला था कि देखिए बिहार में नौकरी चाहिए तो बीएड ज़रूर कीजिए, ठीक है। और मैंने बोला था इस बार मैं बीएड पे स्पेशल <clears throat> ध्यान रखूँगा। देखिए हम लोग का <clears throat> बीएड दो पहले निकला था, उसको कैंसिल किया गया और फिर दोबारा एग्जामिनेशन डेट, एग्ज़ाम पैटर्न और कब तक फॉर्म भरना है वो निकला हुआ है। तो देखिए यही हम लोग का फिर से हम लोग देखने जा रहे हैं और हम लोग देखने देखिए देखिए ये बीएड 2024 के लिए है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये मिथिला ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी जो दरभंगा में है उसके द्वारा लिया जाता है। और जितने भी <clears throat> बिहार के कॉलेज है और जितने भी यूनिवर्सिटी में होता है सारा का सारा इसी से लिया जाता है। और मैं स्पेशल वीडियो बना के दिखा दूंगा कि बिहार के कितने गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, कितने प्राइवेट से हम लोग का बीएड होता है। अभी हम लोग आते हैं पहले एग्जामिनेशन पैटर्न में, ज़रा सा देखिए इसको। आते हैं हम अब हम लोग एग्जामिनेशन <clears throat> इम्पोर्टेंट एग्जामिनेशन जो हम लोग का शेड्यूल है वो देखिए। हम लोग का लेते हैं कि भाई अगर हम लोग बात करते हों कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने का डेट, <clears throat> तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का जो डेट है वो हम लोग का है <clears throat> देखिए हम लोग का तीन तारीख मतलब तीन मई से छब्बीस मई तक है, ठीक है। अब submission offline application form late fine के साथ अगर उसको सबमिट करना चाहते हैं तो सत्ताईस सत्ताईस मई से दो जून तक आप कर सकते हैं, दो जून तक कर सकते हैं। Editing of form and latest date of payment, ठीक है, फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। तो एक जून से चार जून तक अगर कोई गलती रह गया, कुछ सुधारना चाहते हैं तो आप एडिट कर सकते हैं। फिर है date of issue of admit card, मतलब आपका एडमिट कार्ड कब मिलेगा, तो <clears throat> सत्रह जून से मिलना शुरू हो जाएगा। और हम लोग का एग्जामिनेशन डेट कब है, पच्चीस जून है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, पच्चीस जून है। तो अगर आज से बात करें तो आज हम लोग का बीस मई है, पूरा पूरा हम लोग का एक महीना है। मैं एक महीना के अंदर कैसे आप तैयारी करें कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए वो मैं बताऊंगा, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा और दूसरे शेड्यूल पे और दूसरे चीज़ पे भी ध्यान दे दें। देखिए <clears throat> मेन बात है, हम आए हैं एग्जामिनेशन पैटर्न के लिए, ठीक है। तो देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न में हम लोग बात कर रहे हैं कि 120 क्वेश्चन रहेगा, कितना रहेगा, 120 रहेगा, ठीक है। <clears throat> और कैसा रहेगा, मल्टीपल चॉइस, ठीक है। तो देखिए फोर एक्सपेक्टेड यहाँ पे आंसर, ठीक है, तो चार गो ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो <clears throat> इसको और अच्छे से देख लीजिए यहाँ पे।
देखिए हम कह रहे हैं the question booklet shall be one twenty one twenty objective type. यहाँ पे देख रहे हैं one twenty objective type question each carrying one marks, माने 120 क्वेश्चन रहेगा, हर एक क्वेश्चन में क्या रहेगा, वन मार्क्स का रहेगा। The maximum marks would be interest test is 120 OMR sheet या answer sheet will be provided to answer the questions, ठीक है। माने 120 क्वेश्चन रहेगा और 120 क्वेश्चन को <clears throat> गोल करने के लिए आपके पास ओमा ओ एम आर सीट रहेगा। यहाँ पे जो ओ एम आर सीट देख रहे हैं, <clears throat> ठीक है, ओ एम आर सीट देख रहे हैं। अब आते हैं हम लोग भाई एग्जामिनेशन, प्योर एग्जामिनेशन पैटर्न पे, ठीक है। आई होप कि आप लोग को सब दिख रहा हो, नहीं देखेगा तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं वो लिंक ये मैसेज में करके बता दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखिए ये कह रहा है जनरल इंग्लिश, जो हम लोग का जनरल इंग्लिश है वो कितने मार्क्स का रहेगा भाई, तो वो हम लोग का रहेगा <clears throat> पंद्रह मार्क्स का, ठीक है। जनरल इंग्लिश की बात हो रही है, कितने मार्क्स का रहेगा, फिफ्टीन मार्क्स का, ठीक है। और उसी के जगह पे या तो आप इंग्लिश दीजिए, नहीं तो जो संस्कृत में देना चाहते हैं इस शिक्षा शास्त्री प्रोग्रामर के रूप में जनरल साइंस की, तो वो भी पंद्रह क्वेश्चन रहेगा और पंद्रह मार्क्स का रहेगा, क्योंकि एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा। जनरल हिंदी, हम लोग का जनरल हिंदी, ये भी जनरल हिंदी कितना रहेगा, पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, कितना, पंद्रह मार्क्स का। फिर आते हैं लॉजिकल एनालिटिकल रीजनिंग, ठीक है, तो ये हम लोग का रहेगा पच्चीस मार्क्स का, टोटल क्वेश्चन रहेगा कितना, पच्चीस। आते हैं जनरल अवेयरनेस, ठीक है, ये हम लोग का रहेगा चालीस और मार्क्स भी होगा चालीस, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं पांचवा, ठीक है। तो पांचवा में हम लोग को कह रहा है teaching learning environment in school, उसके बारे में एक बुक आती है, वो भी मैं आपको लिस्ट बता दूंगा, उससे सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। Teaching learning environment in school, इसमें क्या रहेगा भाई, पच्चीस मा क्वेश्चन रहेगा पच्चीस मार्क्स का। अगर अगर आप टोटल जोड़े, कोई एक हटा दीजिएगा, या तो आप <clears throat> संस्कृत का हटा दीजिए या इंग्लिश का हटा दीजिए। तो हम संस्कृत को नहीं लेके चल रहे हैं, ठीक है, हम इंग्लिश को लिखने दे रहे थे। देखिए फिफ्टीन और फिफ्टीन क्या होगा, थर्टी, थर्टी प्लस फिफ्टीन क्या होगा, forty five, forty plus forty five plus twenty five, ठीक है, तो ये फिफ्टी आई सेवेंटी, ठीक है, seventy plus forty, seventy plus forty, seventy प्लस फोर्टी, ठीक है। नो गलत लगता है शायद, संस्कृत का भी मैंने जोड़ लिया क्या? नहीं नहीं, संस्कृत का भी, सॉरी, मैंने संस्कृत का भी जोड़ लिया था, मैं फिर से इसको करने दे रहा हूँ। देखो इंग्लिश का जो मार्क्स है हम लोग का हो गया फिफ्टीन, <clears throat> और फिर हिंदी ले रहे हैं तो fifteen fifteen thirty, thirty plus अगर हम लोग ट्वेंटी फाइव का बात करें, ठीक है, तो क्या हो जाएगा हम लोग का <clears throat> थर्टी प्लस ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव में हम लोग जोड़ते हैं फोर्टी, ठीक है, फिफ्टी फाइव में फोर्टी तो क्या हो जाएगा हम लोग का नाइन्टी फाइव, ठीक है। और नाइन्टी फाइव में, नाइन्टी फाइव में फिर हम लोग क्या कर रहे हैं, ट्वेंटी फाइव जोड़ रहे हैं, तो ninety five, ninety five plus twenty five, ठीक है, ये आ जा रहा हम लोग का टोटल वन ट्वेंटी, ठीक है। तो देखिए वन ट्वेंटी क्वेश्चन भी है, वन ट्वेंटी मार्क्स का भी है, यही मैं बताना चाह रहा हूँ। तो यही हम लोग का Exam Pattern है, ठीक है। तो आज मैं आया था आप लोग का Exam Pattern बताने के लिए, ठीक है। थोड़ा सा किसमें कितना फी वगैरह लग रहा है वो भी मैं डिस्कस कर देता हूँ आपको, क्योंकि अगले वीडियो में ये बताऊँगा कि किस कॉलेज में कितना सीट है या टोटल सीट क्या है। तो ज़रा सा देखिए, जो वन थाउजेंड जनरल कैंडिडेट को कितना लग रहा है वन थाउजेंड, जो हम लोग का E B C, B C, women, E W S इनको लग रहा वन फिफ्टी, फिर हम लोग का है S C S T candidate को लग रहा फाइव हंड्रेड, ठीक है, सेवन फिफ्टी है, वन फिफ्टी का लग गया शुरू में, माने E B C, B C, women, E W S को हम लोग को क्या लग रहा है सेवन फिफ्टी। अब हम लोग को fee to be paid through the online mode में आप दे सकते हैं गेटवे के through. Fee once paid shall be not be refunded under any circumstance, माने एक बार अगर पेमेंट आप कर दिया और आपको फॉर्म भी नहीं भरने का मन है तब भी आपको आपका फॉर्म गलती हो कुछ भी हो, लेकिन आपको दोबारा पैसे नहीं मिलेगा, ये बात सोच के ही आपको भरना है, ठीक है। Thank you. तो ये मेरा ये था। अगले बार जो हम लोग डिस्कशन करेंगे कि कौन-कौन सा गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, ठीक है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हम लोग देखेंगे जिसमें बीएड की पढ़ाई होता है और टोटल सीट कितना है, ठीक है, वो देख डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you, have a nice day.